Hello students, R P public Jogither के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और इस चैनल के माध्यम से मैं आपको फिजिक्स पढ़ा रहा हूँ। और फिजिक्स का आज का जो डेरिवेशन है वो है electric field due to a finite length charge wire, माने सीमित लंबाई के आवेशित तार के कारण वैद्युत क्षेत्र। हमने बहुत सारे तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड निकाला है, आज हम सीमित लंबाई के आवेशित तार के कारण भी वैद्युत क्षेत्र निकालेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करेंगे। देखिए कैसे फाइंड करते हैं। तो हमने सीमित लंबाई का एक तार मान लिया, ये हो गया हमारा सीमित लंबाई का वायर। इस सीमित लंबाई के वायर पे चार्ज है, माने ये पॉजिटिवली चार्ज वायर है, तो इस पर पॉजिटिव चार्ज डिपॉजिट कर देते हैं। ये पॉजिटिव चार्ज इस पर डिपॉजिट कर दिया। कैसा पॉजिटिव चार्ज डिपो, डिपॉजिट है, माने बराबर मात्रा में डिपॉजिट है, ऐसा नहीं है कहीं ज़्यादा है कहीं कम, यूनिफॉर्म तरीके से डिस्ट्रीब्यूट है। एक पॉइंट इसका ए मान लिया, ये वाला पॉइंट हमने बी मान लिया। इस पॉइंट के मिड से नहीं, मिड पॉइंट से नहीं दूरी कंसीडर करेंगे, ए दूरी पर हम चले गए और ए दूरी पर हमारा एक पॉइंट है पी। इस पी पॉइंट पर अभी लिखेंगे पी, इस पी पॉइंट पर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करनी है। इस पूरे वायर की जो लेंथ है वो कैपिटल एल मान ली, यहाँ से जो दूरी है वो ए है। इस वायर का जो छोटा सा एक सेगमेंट हमने ले लिया, यहाँ से हमने ये डिस्टेंस मान ली आर, ये दूरी हमने मान ली एल, और इसका एक छोटा सा पार्ट ले लिया डीएल। इसी का एक छोटा सा सेगमेंट काट लिया, खंड काट लिया, और यहाँ पर जो एंगल बनना है वो बनना है डी थीटा, और ये एंगल है थीटा, ये छोटा सा पार्ट है डीएल, और इस पे चार्ज है डीक्यू। डीक्यू चार्ज का एक डीएल खंड काट दिया एल लेंथ ऊपर, यहाँ से दूरी ए, इस जगह को हमने नाम रख दिया पी, और यहाँ पर हमने मान लिया ओ पॉइंट, ये ए है, ये बी पॉइंट है। बाद में हमने क्या करा, इसको इससे मिला दिया और इसको इससे मिला दिया, इस पॉइंट को इससे ज्वाइन कर दिया। ई पी, ये पी पॉइंट है, और यहाँ से जो ये एंगल बनना है इसको हमने रख दिया फाई वन नाम, और इस वाले का एंगल का नाम रख दिया हमने, इधर का जो बनना है वो रख दिया फाई टू।
Phi two. Limit लेंगे तो माइनस फाइव टू से फाइव वन तक लेंगे, बाद में इसको माइनस कंसीडर करेंगे क्योंकि ओरिजिन से नीचे का माइनस ऊपर का प्लस। इस तार के कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो away from the charge wire होगा, away from the charge wire D. और इसके दो कंपोनेंट ले लेंगे, जब ये थीटा तो ये भी थीटा हो जाएगा, ये थीटा तो ये भी थीटा हो जाएगा, तो इधर आ जाएगा कंपोनेंट डी कॉस थीटा, और इधर जो वर्टिकल कंपोनेंट आएगा वो आएगा डी साइन थीटा। चूंकि ये इलेक्ट्रिक फील्ड का कंपोनेंट इस वायर परपेंडिकुलर है, देखो यहां से 90 डिग्री पे जा रहा है, 90 डिग्री परपेंडिकुलर लाइन जा रही है, तो इसका मतलब हम इसको किससे शो करेंगे, ई परपेंडिकुलर से, और इसको हम शो कर सकते हैं ई पैरेलल से, क्योंकि ये वायर के पैरेलल है, वायर भी ऐसा ही है और ये कंपोनेंट भी इसी के पैरेलल है, तो यानी कि दोनों के बीच में जीरो डिग्री एंगल है और यहाँ पर 90 डिग्री एंगल है, तो इसलिए हम इनको ऐसे भी शो कर सकते हैं। अब हमें सारे पॉइंट्स निकालने हैं, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर हमें ज़रूरत पड़ेगी, यहाँ पर हम एक कॉस थीटा का फार्मूला लगाएंगे। कॉस थीटा बराबर, कॉस थीटा बराबर होता है आधार बटे कर्ण। कॉस थीटा बराबर क्या होता है, ये थीटा एंगल है ना, इतना, ये इतना एंगल थीटा है, तो कॉस थीटा बराबर होता है आधार बटे कर्ण। आधार हो गया ए और कर्ण हो गया हमारा आर, तो क्रॉस गुणा करेंगे तो आर बराबर हो गया ए बटे आर बराबर, आर को इधर ले लेंगे तो ए बटे कॉस थीटा हो जाएगा, आर बराबर हो जाएगा ए वन अपॉन कॉस यानी कि सेक, सेक थीटा हो गया, तो आर स्क्वायर बराबर निकालेंगे तो A square sec square theta हो गया, यानी आर स्क्वायर की जगह हम ये चीज़ रिप्लेस कर सकते हैं, यहाँ हमारा आर स्क्वायर की जरूरत पड़ेगी। एक और अपने फार्मूला लगाया, इस वाले ट्रायंगल में ले रहे हैं, तो इस ट्रायंगल में हमने एक और फार्मूला लगाया टेन थीटा बराबर, टेन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार यानी L by A, L by A लगाया तो एल बराबर हो गया ए टेन थीटा, थीटा के सापेक्ष अवकलन करने पर इसको थीटा के सापेक्ष अवकलन कर देंगे, थीटा के सापेक्ष अवकलन करने पर जब अवकलन करेंगे तो ये लाइन फिर से लिख दे रहे हैं, एल बराबर है ए टेन थीटा, अवकलन करेंगे तो D L over D theta बराबर ए सेक स्क्वायर थीटा, तो डी एल बराबर आ जाएगा A sec square theta D theta. इन दोनों वैल्यू को हमने पहले ही निकाल लिया क्योंकि हमें इनकी जरूरत पड़ेगी। अब हम लैम्डा निकालते हैं, लीनियर चार्ज डेंसिटी निकालते हैं, तो लैम्डा बराबर इसके लिए क्या आ जाएगा, लैम्डा बराबर, लैम्डा बराबर आ जाएगा चार्ज बटे लेंथ, तो डी क्यू बटे डी एल, तो डी क्यू बराबर आ जाएगा डी क्यू बराबर है लैम्डा डी एल। सारी चीज़ें हमने पहले ही निकाल ली। अब हम इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे, तो इलेक्ट्रिक फील्ड डी कितना हो जाएगा, तो डी इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा के डी क्यू, क्योंकि इस डी क्यू के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है तो के डी क्यू आएगा, क्योंकि फार्मूले में के क्यू होता है, लेकिन हमारा छोटा सा चार्ज है डी क्यू, बटे में आर स्क्वायर होता है। आर स्क्वायर माने डिस्टेंस कितनी है इस पॉइंट की, पी की, ये आर हमने मानी है तो आर स्क्वायर रखेंगे। फिर हमने निकाला डी बराबर के डी क्यू को यहाँ से रिप्लेस करेंगे लैम्डा डी एल से, डी क्यू की जगह लैम्डा डी एल रख दिया, आर स्क्वायर हो गया। डी हमारे पास ऐसे ही रहा। अब लैम्डा डी एल की जगह हम रख सकते हैं, लैम्डा डी एल की जगह क्या रख सकते हैं, डी एल की जगह क्या रख सकते हैं, डी एल की जगह हम रख सकते हैं A sec square theta. D L की जगह क्या रख सकते हैं, ए सेक स्क्वायर, तो के लैम्डा हो गया। डी एल की जगह हमने रख दिए A sec square theta d theta, A sec square theta, A sec square theta d theta upon R square. R square की जगह भी हम रिप्लेस करेंगे A square sec square theta, sec square A से ए कट गया तो डी बराबर हमारे पास आ गया, डी बराबर आ गया के लैम्डा, सेक स्क्वायर भी कट गया, एक ए कट गया तो K lambda d theta, K lambda d theta upon A, इतना आया। अब हमें ये निकालना है परपेंडिकुलर, तो हमें कुछ नहीं करना है, अब हम ये वैल्यू डायरेक्ट यहाँ रख देंगे तो ई परपेंडिकुलर इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगी K lambda upon A d theta, d theta ये आ गया, और इसके साथ में कौन आएगा, कॉस, कॉस थीटा। लिमिट ले ली माइनस फाइव बाई टू से फाइव वन तक। कॉस थीटा को डिफ्रेंशिएट कर देंगे, कॉस थीटा का होता है साइन थीटा, के लैम्डा ए बाहर आ जाएगा, इसका हो गया साइन थीटा, लिमिट लगा देंगे माइनस फाइव बाई टू से five one, K lambda upon A, upper limit पहले रखेंगे तो sine phi one minus sine phi two, तो K lambda A sine phi one minus minus plus sine phi two, ये फार्मूला बन गया हमारा ई परपेंडिकुलर के लिए। हम निकालेंगे ई पैरेलल के लिए, तो ई पैरेलल में कुछ नहीं बदलने वाला, कॉज की जगह साइन आ जाएगा, बाकी सब कुछ सेम रहेगा। तो निकालेंगे ई पैरेलल, तो E parallel K lambda by A ऐसे ही रहेगा, के लैम्डा बाई ए ऐसे ही रहेगा, integrate minus five by two से फाइव वन, साइन की जगह क्या आ जाएगा, यहाँ कॉस था तो अब उसमें साइन है, और साइन का क्या होता है माइनस कॉज, तो ई पैरेलल आ जाएगा, ई पैरेलल आ जाएगा के, के लैम्डा बाई ए माइनस कॉज होता है, लिमिट रख देंगे माइनस फाइव बाई टू से phi one, K lambda by A ऐसे ही रहा, पहले अपर लिमिट, तो अपर लिमिट रखेंगे माइनस कॉज फाइव वन, फिर लिखेंगे माइनस माइनस फार्मूले में आता है minus minus plus cos phi two, तो ये हो जाएगा के लैम्डा अपॉन ए, ये वाली वैल्यू पहले आ जाएगी क्योंकि पॉजिटिव है, ये माइनस माना नहीं जाएगा, तो cos phi by two minus cos phi one, E parallel. अगर हम इसी से एक कंडीशन और बनाएं कि इनफाइनाइट लॉन्ग वायर के लिए, ये फाइनाइट है, अब इनफाइनाइट के लिए, इनफाइनाइट माने अनंत के लिए हम अलग से सिद्ध नहीं करेंगे, इसी से हम निकाल लेंगे। इनफाइनाइट के लिए लिमिट चेंज कर लेंगे। इनफाइनाइट के लिए क्या हो जाएगा, जब हम इनफाइनाइट वायर के लिए लेंगे तो ये जो फाई है ये और आगे इनफाइनाइट लेंथ बढ़ेगी तो ये यहाँ बढ़ जाएगा एंगल, फिर और लेंथ बढ़ेगी तो यहाँ और बढ़ जाएगा, और इनफाइनाइट का मतलब ये बिल्कुल स्ट्रेट पोजीशन में आ जाएगा तो ये एंगल जो है 90 हो जाएगा। ऐसे ये वाला भी स्ट्रेट पोजीशन पे सीधा हो जाएगा तो ये भी 90 हो जाएगा, यानी फाइव वन भी 90 लेंगे और फाइव टू भी 90 लेंगे, तो हम इनफाइनाइट के लिए भी सिद्ध कर सकते हैं। तो अनंत लंबाई के तार के लिए, अनंत लंबाई के तार के लिए निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, तो इसमें आ जाएगा E perpendicular K lambda by A sine. अब देखो साइन यहां पर भी, यहां हम क्या रख देंगे, यहां हम रख देंगे 90, यहां पर भी 90 रखेंगे और यहां पर भी 90 रखेंगे, दोनों जगह 90 रखेंगे। तो साइन नाइन, साइन 90 प्लस साइन 90, तो ये हो जाएगा के लैम्डा बाई ए और ये हो जाएगा वन प्लस वन यानी कि टू के लैम्डा बाई ए। तो ये हो गई ई परपेंडिकुलर। इसी प्रकार उसमें 90 रखेंगे तो ई पैरेलल आ जाएगी, ई पैरेलल आ जाएगी तो के लैम्डा बाई ए, के लैम्डा बाई ए में आएगा ये भी 90, कॉज 90 और कॉज 90। कॉज 90 की वैल्यू जीरो होती है तो ई पैरेलल क्या हुआ, जीरो हो गया। माने ई पैरेलल जो फील्ड है वो जीरो हो जाएगी और जो ई परपेंडिकुलर फील्ड है वो के लैम टू के लैम्डा बाई ए हो जाएगी। तो हम इन दोनों को यहाँ लिख देंगे। ई परपेंडिकुलर कितनी आई, टू के लैम्डा, टू के लैम्डा अपॉन ए, और ई पैरेलल कितनी आई, जीरो। तो ये दोनों बातें हम इनफाइनाइट के लिए भी सिद्ध कर चुके हैं और फाइनाइट के लिए भी सिद्ध हम पहले ही कर चुके हैं। तो इस तरह से ये मोस्ट इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, आप जरूर इसका रिवीजन बार बार करिए, आप जरूर सीख जाएंगे। Thank you. देखिए स्टूडेंट्स, इस अब एक क्वेश्चन कराएंगे इलेक्ट्रिक फील्ड पर आधारित, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये है कि दो आवेश चार माइक्रोकूलाम तथा सोलह माइक्रोकूलाम के एक दूसरे से पंद्रह मीटर की दूरी पर रखे हैं। ज्ञात कीजिए कि इन आवेशों को मिलाने वाली रेखा के किस बिंदु पर इलेक्ट्रिक फील्ड शून्य होगा। माने किस जगह इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा वो स्थान हमें बताना है। तो कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, इसका चित्र बनाएंगे। हमने क्या करा, चित्र बना लिया, एक आवेश ये मान लिया हमने और एक आवेश हमने ये मान लिया। इस पॉइंट को ए मान लिया, इस पॉइंट को बी मान लिया। यहाँ पर जो आवेश रखा है वो चार माइक्रोकूलाम है और यहाँ पर जो रखा है वो है सोलह माइक्रोकूलाम। इन दोनों के बीच की जो सेपरेशन है वो पंद्रह मीटर है। आप देखो कहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा, पता नहीं हमें भाई, इलेक्ट्रिक फील्ड किस जगह जीरो होगा ये हमें नहीं मालूम। तो हमने मान लिया कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो यहां कहीं जीरो होगा, इस सी पॉइंट पे जीरो होगा। तो ये दूरी कितनी होगी, ये दूरी है एक्स और ये दूरी कितनी बची, सोलह पंद्रह माइनस एक्स। भाई टोटल दूरी पंद्रह है तो उसमें से एक्स घटा दी तो कितनी बची, पंद्रह माइनस एक्स बची, पंद्रह माइनस एक्स। ये दूरी एक्स हो गई, ये दूरी पंद्रह माइनस एक्स हो गई। अब इसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड बनना होगा, उसका डायरेक्शन इधर होगा। भाई इस पॉइंट, इस चार्ज के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगा वो उसका डायरेक्शन इधर होगा और इसके कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड बनना होगा उसका डायरेक्शन इधर होगा। तो दोनों के डायरेक्शन अपोजिट है, एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, तो इसका मतलब यहीं पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो जाएगी। तो इस पॉइंट को हमें बताना है कितनी दूर, ये एक्स फाइंड करना है। तो हमने इस वाले चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड का नाम रख दिया ई वन और इस वाले चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड का नाम रख दिया ई टू। तो सबसे पहले हम ई वन ज्ञात करेंगे इस चार्ज के कारण, तो वो ई वन होगी, तो ई वन बराबर आ जाएगा हमारा फार्मूला क्या होता है, के क्यू, तो के क्यू हो गया, क्यू का मान है चार, माइक्रोकूलाम, माइक्रोकूलाम में कितना लगाएंगे, माइक्रो शब्द हटाने के लिए दस की घात माइनस छः बटे क्या होता है आर स्क्वायर, आर, आर कितनी है, आर हमारे पास एक्स है। इसका डायरेक्शन किधर को चला गया, इसका डायरेक्शन इधर इस साइड में चला गया, माने ए से बी की ओर। किधर चला गया, ए से बी की ओर। तो हम यहाँ लिख देंगे ए से बी की ओर। इसी प्रकार ई टू निकालेंगे तो ई टू कैसे निकलेगा, के और यहाँ पर क्यू का मान क्या लेंगे, सोलह, ये देखो सोलह है, दस की घात माइनस छः लगाएंगे, माइक्रो है, और बटे में एक्स दूरी कितनी लिखेंगे, पंद्रह माइनस एक्स, और इसका होल स्क्वायर करेंगे। इसका डायरेक्शन किधर चला जाएगा, बी से ए की ओर। अब ये जीरो हो जाएंगे यहाँ, तो जीरो होने का मतलब क्या हुआ है, इन इस अगर हम इन दोनों को घटाएं, भाई अगर हम इन दोनों को घटा रहे हैं, इन दोनों का डिफरेंस ले रहे हैं, तो क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। तो यानी कि या हम इन दोनों को बराबर भी रख सकते हैं, दोनों के भी इलेक्ट्रिक फील्ड बराबर होंगे तभी तो जीरो होगा यहाँ पर, तो इन दोनों को हम बराबर रख सकते हैं या घटा के जीरो रख सकते हैं, या फिर दोनों को बराबर रख सकते हैं, या इन दोनों के डिफरेंस को जीरो ले सकते हैं। दोनों ही एक ही बात हुई, तो हम कर देते हैं ई वन बराबर ई टू। तो हमने लिखा ई वन बराबर ई टू। ई वन की वैल्यू ये है के फोर इंटू के फोर इंटू दस की घात माइनस छः और एक्स स्क्वायर है बराबर है के सोलह दस की घात माइनस छः और पंद्रह माइनस एक्स का होल स्क्वायर। क्या कटा, के कैंसिल हो गया, दस की घात छः भी कैंसिल हो गया, तो चार बचा और हमारे पास एक्स स्क्वायर बचा, सोलह बचा, पंद्रह माइनस एक्स बचा। अब हमने क्या किया, हमने क्या किया, इस चार को लिख दिया दो, दो बटे एक्स ऐसे लिख दिया। बात वही है क्योंकि दो का स्क्वायर करो चार आ जाएगा, इसको हमने लिख दिया चार बटे पंद्रह माइनस एक्स का होल स्क्वायर, इसका होल स्क्वायर करो फिर से सोलह हो जाएगा। स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल हो गए तो बचा, बचा दो बटे एक्स, इधर बचा चार पंद्रह माइनस एक्स, क्रॉस गुणा कर दी तो ये हो गया पंद्रह दूनी तीस माइनस दो एक्स, तीस माइनस दो एक्स, तीस माइनस दो एक्स और चार एक्स, भाई ये दो बचा ये चार बचा, तो ये हो गया देखो पंद्रह दूनी तीस और दो एक्स और ये हो गया चार एक्स। अब ये हो गया छः एक्स, उधर जाके प्लस हो गया तो एक्स बराबर हो गया तीस बटे छः यानी कि पाँच, छः पंजे पाँच मीटर आई डिस्टेंस, यानी कि एसी कितना आया, एसी आ गया पाँच मीटर, तो एसी बराबर आ गया पाँच मीटर। और अगर हम बीसी निकालें तो बीसी कैसे आएगा, बीसी है पंद्रह माइनस एक्स, तो पंद्रह में से एक्स घटा देंगे यानी पाँच, तो कितना आ जाएगा बीसी, बीसी आ जाएगा आपका दस मीटर।
तो यानी कि अगर हम इस बात को दो तरीके से कह सकते हैं, माने ए से पाँच मीटर दूर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगी या फिर बी से दस मीटर दूर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगी। ये वो पॉइंट है। अच्छा, ये पॉइंट पास में इसके क्यों आया, माने ये दूरी पाँच क्यों आई, ये दूरी कम क्यों आई? ये दूरी कम इसलिए आई क्योंकि ये वीक है। ये दूरी बड़ी क्यों आई, ये दूरी दस मीटर आ रही है, ये दूरी दस आ रही है, क्यों आ रही है दस? क्योंकि ये हैवी है। तो हैवी चार्ज से दूर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होती है और वीक चार्ज के पास में इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होती है। वरना ये पॉइंट अगर सोलह इधर कर दिया जाएगा तो ये, ये पॉइंट सी खिसक के यहाँ आ जाएगा। Thank you. हाँ देखिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट डेरिवेशन कर रहे हैं, electric field due to a charge arc. एक आर्क लेंगे इसमें और उस आर्क के कारण सेंटर पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे। थोड़ा बड़ा लेते हैं, थोड़ा सा बड़ा बनाएंगे इस तरह से। ये ले लिया हमने, ये एक आर्क है, इस आर्क पे चार्ज डिस्ट्रीब्यूट है, क्यू चार्ज है, टोटल चार्ज क्यू है, टोटल चार्ज क्यू है, total charge Q, total charge Q है। ये आर है, ये टोटल एंगल जो पूरा है ये अल्फा है। यहाँ से हमने क्या करा, एक मिड लाइन खींची, इस एंगल को हमने इतना, ये वाला एंगल हमने मिड पॉइंट से जो एंगल माना ये मान लिया थीटा, इस एंगल को थीटा माना और छोटा सा एक, अब मान लीजिए चलिए ये थीटा है तो क्रॉस ऐसे इस पे क्या करेंगे, एक लाइन खींचेंगे। भाई ये हमने एक लाइन खींची, ये थीटा तो ये भी थीटा होगा। भाई देखो ये थीटा सीधी लाइन जा रही है, ये तिरछी जा रही है, तो ये थीटा हो जाएगा। तो इसका जो इलेक्ट्रिक फील्ड का कंपोनेंट है डी, जो इस कंपोनेंट की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा, जो एक छोटा सा एक हिस्सा लेंगे यहाँ पर, ये लेंगे डी थीटा और ये आर्क लेंगे डी एल और इस पर चार्ज लेंगे डी क्यू। इसकी वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड जाएगा वो ये लाइन जाएगी इलेक्ट्रिक फील्ड की, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ये जाएगी डी, और इसका एक कंपोनेंट इधर आ जाएगा डी साइन थीटा, और एक कंपोनेंट इधर आएगा डी कॉस थीटा। इस बार इस पार्ट की वजह से जो D cos theta, D sine theta है वो इधर आ रहा है, तो इस पार्ट आधे पार्ट की वजह से जो डी साइन थीटा है वो इधर जाएगा, तो ये वही बराबर और अपोजिट होने की वजह से डी साइन थीटा कैंसिल कर देंगे, तो इस बार ये आएगा हमारे पास, यानी कि नेट इलेक्ट्रिक फील्ड निकालने के लिए ये वाला कंपोनेंट काम आएगा, ना कि ये वाला, क्योंकि ये कैंसिल हो जाएगा। तो डी कॉस थीटा के द्वारा हम नेट इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे और लिमिट कहाँ से लेंगे, ये अगर टोटल फाई अल्फा है तो यहाँ से यहाँ तक कितना होगा, अल्फा बाई टू, भाई ये अल्फा बाई टू होगा, ये भी अल्फा बाई टू होगा, तो यहाँ से हम लिमिट लेंगे माइनस अल्फा बाई टू से अल्फा बाई टू तक, क्योंकि अल्फा बाई टू हमारा यहाँ हो जाएगा, तो माइनस अल्फा बाई टू से अल्फा बाई टू तक टोटल लिमिट लेंगे। तो ये हमारा इस तरह से निकल आएगा और ये वाले वर्टिकल अपोजिट होने के कारण कैंसिल हो जाएंगे। अब देखिए हम सॉल्व करते हैं, तो किस तरह से सॉल्व करेंगे। हमने नेट इलेक्ट्रिक फील्ड निकाली, तो डी निकाला, पहले हमने डी निकाला, तो डी बराबर हो जाएगा, डी बराबर हो जाएगा K D Q upon R square. K D Q की जगह हम रिप्लेस कर देंगे, इसकी जगह आ जाएगा lambda R d theta upon R square, R cancel, तो ये हो जाएगा के लैम्डा डी थीटा बटे आर। चूंकि हमारे में कंपोनेंट ये आ रहा है तो इससे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड निकलेगी, तो ई नेट, ई नेट आ जाएगा हमारे पास के लैम्डा बटे R cos theta d theta, integrate कर देंगे माइनस अल्फा बाई टू से प्लस अल्फा बाई टू तक। कॉस थीटा का हो जाएगा साइन थीटा, तो ये हो जाएगा ई नेट, के लैम्डा बाहर आ जाएगा और इंटीग्रेशन में चला जाएगा cos theta d theta, minus alpha by two से plus alpha by two. Plus दिखाना जरूरी नहीं है क्योंकि ये तो प्लस ही होगा। अब ई नेट बराबर हो गया, इसका हो जाएगा साइन, तो के लैम्डा बाई are, ये साइन हो जाएगा, लिमिट लगा देंगे माइनस अल्फा बाई टू से अल्फा बाई टू, के लैम्डा ऐसे ही रहेगा, अपर लिमिट रखेंगे साइन थीटा, थीटा की जगह अल्फा बाई टू रखेंगे, फिर माइनस रखेंगे और माइनस पहले ही होता है, या फिर ऐसे रखेंगे sine minus alpha by two, ये माइनस अल्फा बाई टू ये वाला है, अब ये माइनस पीछे चला जाएगा इसके, तो ये हो जाएगा K lambda by R sine alpha by two plus sine alpha by two. तो इस तरह से ये फार्मूला बन गया।
ये चूंकि दोनों एक जैसे हैं तो इसका डबल कर देंगे तो ये हो जाएगा K lambda by R into two sine alpha by two. तो ये ई नेट का फार्मूला आ गया। Thank you very much.